Welcome to Sanidhya's. आज मैं आपको Instant Malai Paneer बनाना सिखाऊंगी।
इस रेसिपी के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। ये मैंने Homemade Paneer रखा है, ये करीब करीब डेढ़ सौ ग्राम के आसपास होगा। ये एक प्याज फ्राइड किए हुए हैं और ये पाँच छः काजू, ये तीन चार हरी मिर्च, अदरक, इन सब का एक स्मूथ पेस्ट बनाना है हमें। ये फ्रेश malai है, कुछ मसाले हैं, नमक, लाल मिर्च पाउडर, Homemade garam masala, ये सूखी हुई kasuri methi, हल्का सा मैंने ड्राई कर लिया है इसे, और ये आ, मैगी masala है, इसे आप थोड़ा सा डाल देंगे, इससे टेस्ट और एनहांस हो जाएगा। अब हम इसे पकाने के लिए रेडी करते हैं। मैंने एक mud pot में थोड़ा सा सरसों का तेल डाला है और ये जो मैंने fine paste बनाया था प्याज, हरी मिर्च, काजू और अदरक का, इसे डाल दिया है। फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर सकते हैं आप, ताकि इसका जो थोड़ा पानी है वो सूख जाए। साथ ही हम पाँच मिनट के अंदर इसमें सारे मसाले डाल देंगे। पानी थोड़ा सा कम हो गया, अब इसमें मैं सारे मसाले डाल दूँगी। kasuri methi को छोड़ करके बाद बाकी ये सारे मसाले हम इसमें ऐड कर देंगे और फिर इसे चलाते हुए थोड़ा फ्लेम को लो कर देंगे ताकि हमारे ये सारे मसाले जले नहीं, बट अच्छे से भुन जाए। मसालों में से तेल और तेल छूट रहा है और काफ़ी सुंदर कलर आया है। इस स्टेज पर हम इसमें ये Homemade Paneer डाल देंगे और थोड़ी देर तक इसे भी स्टर करेंगे। paneer के साथ ये masala मिल करके बहुत ही एक सुंदर कलर और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है।
ये dish बहुत ही जल्दी पक जाती है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेस्टी। आप घर पे इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और मैं मैक्सिमम cooking इस mud pot में करती हूँ, इससे फूड का पूरा न्यूट्रिशन भी बना रहता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, करीब करीब एक कप पानी डालना है और इसे बस मिला देना है। इस स्टेज पर मैं इसमें ये फ्रेश घर की malai इसे डाल देती हूँ और थोड़ी देर के लिए इसे कुक होने देती हूँ। देखिए, malai डालते ही इसके इसका कलर भी बहुत खूबसूरत आया है। इसमें मैं ये kasuri methi डाल देती हूँ। इन सबको अच्छी तरीके से पाँच मिनट के लिए बॉईल होने देना है। फिर ये खाने के लिए बिल्कुल भी रेडी हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। बच्चे और बड़े सभी इसे बहुत चाव से खाएंगे। इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर से ट्राई कीजिए अपने घरों में। फ्लेम को बंद कर दिया है मैंने। देखिए कितना सुंदर कलर आया है। ये खाने के लिए बिल्कुल ही रेडी है। अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में डालती हूँ। इतनी जल्दी बनने वाली ये paneer की रेसिपी आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगी। If you like my recipe, please like and share.